हाय गाइस, मैं सुशांत और आप सभी देख रहे हो Infinite Electricity. आज के वर्कशॉप में हम मोबाइल में जो इंटरनेट होता है उस इंटरनेट के द्वारा हम बल्ब को कंट्रोल करेंगे। आप इससे फैन या फिर घर के कोई भी इंस्ट्रूमेंट को कंट्रोल कर सकते हो। तो फिर बिना देरी किए हुए हम वर्कशॉप को स्टार्ट करते हैं। आपके फ़ोन में एक ऐप को इंस्टॉल करना होगा, Blink ऐप। इसे इंस्टॉल कर लेना प्ले स्टोर से और यहाँ पे क्रिएट कर देना एक अकाउंट को। यहाँ पे ईमेल आईडी और पासवर्ड दे देना। पासवर्ड देने के बाद यहाँ पर साइन अप कर लेना। मैं ये साइन अप करके आपके करने के बाद आपको दिखा दे रहा हूँ। उस, उसके बाद आपको इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे प्लस पे क्लिक करके यहाँ पे प्रोजेक्ट का नाम दे देना, किसी भी नाम दे सकते हो आप। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपका जो बोर्ड होगा उस बोर्ड को सिलेक्ट कर लेना। फिर क्रिएट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे ओके कर देना है। फिर आपके ईमेल पे एक टोकन जाएगा, उसे बाद में यूज करना है। फिर यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे, आप जो बटन लेना है वो बटन को ले लेंगे। एक बटन ले लिया मैंने। यहाँ पे पिन, जो पिन लेना है वो जी पी टू थ्री जो लेना है उसे ले लेंगे। जहाँ पे हमें आउटपुट लेना है यहाँ पे स्विच पे दे देंगे, तो ये हमें स्विच की तरह काम करेगा। यहाँ पे ऑफ दे देंगे, यहाँ पे ऑन दे देंगे और यहाँ पे जिस साइज का लेना है उस साइज को ले लेंगे। यहाँ बैक करके फिर मुझे एक स्विच और लेना है तो एक और स्विच ले लेंगे। और यहाँ पिन पे जिस पिन पर आउटपुट देना है उस पिन को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। पिन नंबर ट्वेल्व पे लिया। यहाँ पर हम पुश दे रहे हैं, इस पुश बटन को देखेंगे कैसे यूज करता है। फिर यहाँ पर ऑफ दे देंगे, यहाँ पे ऑन, और फिर इस साइज को सेलेक्ट करने के बाद आप देखते हैं ये दोनों बटन किस तरीके से काम करता है। तो देखिए ये बटन ऑन ऑफ के स्विच की तरह काम करता है, लेकिन ये पुश की तरह काम करता है। जब तक हम इसे टच करते हैं तब तक ये ऑन रहता है, फिर ऑफ हो जाता है। देख सकते हो आप अच्छे तरीके से। उसके बाद ऊपर में एक तीन बटन आएगा, इस बटन पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे ई एस पी पे क्लिक कर देना है, फिर से ई एस पी पे क्लिक करना है और यहाँ पे ईमेल पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके ईमेल पे एक टोकन जाएगा, जो यहाँ पे टोकन दिया हुआ है लास्ट में जो देख सकते हैं, टोकन जो लास्ट में लिखा हुआ है वही टोकन आपके ईमेल पे जाएगा। आप ईमेल ऑन करें तो यहाँ पे टोकन होगा, इस टोकन को कॉपी कर लेना है और कॉपी करके कोड में डालना है। देखिए यहाँ पे एक टोकन है, ऑटो ऑटो टोकन, इसे कॉपी कर लेना है और इसे कोड में डालना है। फिर अब हम यहाँ से बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद हम यहाँ से स्विच को यूज कर सकते हैं। और ये है अपना E S P eight two double six wifi module. इसे मैंने ब्रेड बोर्ड पर फिक्स कर दिया है और यहाँ पर मैंने तीन एल ई डी लगा दिया है। पिन नंबर डी टू पे, डी थ्री पे और डी फोर पे, तीनों का पॉजिटिव और तीनों का जो निगेटिव है इसे मैंने कॉमन करके इस लाइन पर लगा दिया है। और यहाँ से एक वायर जी एन डी पिन से लगा के इस लाइन में लगा दिया ताकि ये लाइन जी एन डी पिन हो जाए। मुझे एक ए सी बल्ब को भी चलाना है, इसलिए मैंने एक रिले का यहाँ पे यूज किया है। ये पाँच वोल्ट का रिले है, इसके पिन के बारे में बता दे रहा हूँ। यहाँ पे आगे में तीन पिन है। पहला पिन जो है ये पहला पिन निगेटिव है, दूसरा पिन जो है वो पॉजिटिव होगा और लास्ट का जो पिन है उस साइड का वो सिग्नल का है, जहाँ पर हमें सिग्नल देते ही ये एलईडी जलेगा। तो पहला पिन जो है निगेटिव का उसको जी एन डी पिन से जोड़ देना है, ये जो ब्लैक वायर है उसे जी एन डी पिन से जोड़ देना है। दूसरा पिन जो है उसे फाइव वोल्ट से जोड़ देना है, इसमें थ्री थ्री वोल्ट आउटपुट आते हैं इसलिए थ्री वोल्ट से जोड़ देना है wifi module में। और ये जो है पिन नंबर डी सिक्स पे जोड़ देना है।
इसके दूसरे साइड भी तीन पिन है, जैसा कि आप देख रहे हैं, पहला एन सी, फिर कॉमन, फिर लास्ट का जो है एन ओ। तो मुझे इस दोनों में वायर को जोड़ना है। तो हम ये जो है, ये मेरा 230 वोल्ट का जो घरों में सप्लाई आती है वो है, और एक बल्ब ले लेंगे, कोई भी बल्ब या फैन कुछ भी ले लेंगे जिसे हमें यूज करना है, इसमें वायर को लगा देंगे। तो इसमें भी दो वायर हो जाएगा, एक बल्ब का वायर और एक 230 वोल्ट का सप्लाई, इससे जोड़ देना है। अभी इसमें सप्लाई नहीं दिया गया है। फिर दो वायर बच जाएगा, एक सप्लाई का और दूसरा बल्ब का। इसे टेप मार देना है ताकि आपको शॉक नहीं लगे। ये बल्ब का वायर है, इसे बीच वाला में लगा देंगे, आप किस में भी लगा सकते हैं। और फिर ये जो दूसरा वायर है इसे एन ओ में लगा देंगे, नॉर्मली ओपन में। और इसे हम न, पिलास के द्वारा अच्छे तरीके से इसके नट को टाइट कर देंगे ताकि इसका वायर नहीं निकले। इसके सारे सर्किट का कनेक्शन हो चुका है। अब हम इसमें प्रोग्राम को अपलोड करते हैं।
यूएसबी केबल के द्वारा wifi module को लैपटॉप से कनेक्ट कर लेंगे और आर्डिनो आईडीई सॉफ्टवेयर ओपन करने के बाद एग्जाम्पल में जाएंगे, एग्जाम्पल से जाएंगे Blink, Blink में, और Blink से जाने के बाद बोर्ड्स वाईफाई में, बोर्ड्स वाईफाई के बाद E S P eight two double six stand alone में इसे फुल स्क्रीन में ओपन कर लेंगे। और ओपन करने के बाद नीचे में आप देख सकते हो योर ऑथो टोकन, यहाँ पर जो ऑटो टोकन दिया हुआ है यहाँ पे इसे डिलीट करके अपना ऑटो टोकन जो ईमेल पर आया है उसे यहाँ पे पेस्ट कर देना है। उसे यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। और पेस्ट करने के बाद आप नीचे में उसे थोड़ा नीचे में जाके देख सकते हो योर नेटवर्क नेम, आपके हॉटस्पॉट का जो नाम है उसे यहाँ पे पेस्ट लिख देना है। तो मेरे हॉटस्पॉट का नाम है डार्क आर्मी वाईफाई का। जिस तरीका से वहाँ पे लिखा हुआ है स्मॉल अक्षर में या फिर कैपिटल अक्षर में, उसी तरीका से यहाँ पे लिखना है। फिर उसके नीचे योर पासवर्ड, उसका जो पासवर्ड आप दिए हैं आपके मोबाइल में, तो उसे यहाँ पर भी पेस्ट कर देना है, लिख देना है। और जिस तरीका से आपके मोबाइल में लिखा है सेम टू सेम उसी तरीका से यहाँ पे भी लिखना है। फिर लिखने के बाद हम यहाँ पर ऊपर में टूल्स में चले जाएंगे। कोड को अपलोड करने से पहले टूल्स में चले जाएंगे, टूल्स से फिर बोर्ड में। अब बोर्ड से यहाँ पर बोर्ड को सिलेक्ट कर लेना है। आपका जो बोर्ड होगा E S P eight two double six, आपका जो बोर्ड होगा उसे सेलेक्ट कर लेना है। देखिए यहाँ पे ये सेलेक्ट है nodemcu. फिर जाएंगे टूल्स में, टूल्स से चल जाएंगे सबसे ये नीचे में पोर्ट में। पोर्ट में जो आपका कॉम होगा उसे, जो भी कॉम होगा वहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है और इसे हम अपलोड कर देंगे। तो इसे अपलोड होने में थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि ये आर्डिनो का सॉफ्टवेयर है, इसे E S P eight two double six WiFi में होने में टाइम लगता है।
अब हम wifi module को मोबाइल से कनेक्ट करके बल्ब को कंट्रोल करेंगे। तो ये जो Blink ऐप को जो इंस्टॉल किए थे इसे ओपन कर देंगे।
अभी कनेक्ट नहीं है, इसीलिए इस तरह का इंटरफेस शो कर रहा है। तो मोबाइल डाटा को और हॉटस्पॉट को ऑन कर देंगे। ये थोड़ी देर के बाद खुद ब खुद Wifi module से जुड़ जाएगा। और ये जुड़ने के बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जैसा कि आप देख रहे हो। और यहाँ पर मैंने चार स्विच लिया था, वही चार स्विच है और इसी से ये कंट्रोल होगा। जैसा कि देख रहे हो, ये बहुत ही अच्छी तरीके से कंट्रोल होता है। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर चार स्विच है और चार चार मैंने बल्ब लगाया है। यहाँ पर आप देख सकते हो, ये लाइट के कारण अच्छी तरीके से ये एलईडी बल्ब नहीं दिख रहा है। ये जो है ब्लू बल्ब का स्विच है और ये एसी लाइट का स्विच है और ये रेड एलईडी का। मेरे पास एक ही रिले मॉड्यूल था, इसीलिए मैंने एक ही एसी बल्ब को कंट्रोल किया। आपके पास जितना रिले मॉड्यूल होगा उतना आप एसी बल्ब या फिर फैन कुछ भी कंट्रोल कर सकते हो। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और ऐसे ही टेक्निकल वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबा लें ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो फिर हम मिलेंगे ऐसे ही कुछ टेक्निकल वीडियो के साथ।